नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मंगल राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 10 मई 2023 प्रातः आठ बजकर के बावन मिनट पर भूमिपुत्र अपनी वर्तमान mithun rashi को छोड़कर अपनी नीच राशि कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो 1 जुलाई 2023 की प्रातः तक रहेंगे और इसके पश्चात सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। पराक्रम, पुरुषार्थ, हिम्मत, उत्साह, क्रोध है मंगल। मंगल का जन्म कुंडली में बली होना जातक को साहसी और निडर बना देता है। तो वहीं जब मंगल जन्म कुंडली में कमजोर हो तो ऐसा जातक दब्बू प्रवृत्ति का हो जाता है, उत्साहहीन, शीघ्र ही घबरा जाने वाला। किस तरह की स्थिति में है आपकी जन्म कुंडली में मंगल? आइए मंगल के इस गोचर को हम बृहत रूप से समझने का प्रयत्न करते हैं। प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो मंगल एक राशि में लगभग 45 दिनों का समय व्यतीत करते हैं, लेकिन जब मैं मंगल के गोचर की चर्चा करता हूं तो आपके सम्मुख बृहद चर्चा करता हूं, क्योंकि मंगल पुरुषार्थ है और सीधी सी बात है, जो पुरुषार्थी हैं, जो कर्म में विश्वास रखने वाले हैं, उनके लिए तो विशेष रूप से मंगल का गोचर विचारणीय हो जाता है। आज मेष से लेकर कन्या राशि पर्यंत इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर को हम समझेंगे। बाकी की छह राशियों की चर्चा हम कल करेंगे। प्रिय दर्शकों, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। यहां एक और बात आपको बता दूं कि मंगल अपनी नीच राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो तीन नक्षत्र, कौन-कौन, तो पुनर्वसु का एक चरण होता है और बाकी के जो दो नक्षत्र होते हैं वो पुष्य होता है और आश्लेषा होता है। पुष्य नक्षत्र शनिदेव का नक्षत्र है और आश्लेषा नक्षत्र बुध का नक्षत्र होता है। ये दोनों ही ग्रह मंगल के शत्रु ग्रह हैं। अब गौर करिए तो वैसे तो ज्योतिष शास्त्र का यह नियम कहता है कि मंगल पुरुषार्थ है, पराक्रम है, फलतः अपने शत्रु राशि में वो कहीं ना कहीं विशेष बली हो जाता है। पर गौर करना है कि समय गोचर कुंडली में शनिदेव कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं और मंगल के साथ शनि का षडाष्टक योग बनेगा, जो कि दुर्घटना की स्थिति को प्रदर्शित कराता है, विस्फोटक की स्थिति को भी प्रदर्शित कराता है। ऐसी स्थिति में चोट चपेट, एक्सीडेंट की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। आइए जान लेते हैं कि कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए मंगल का यह गोचर अच्छा है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें मंगल के इस गोचर काल में विशेष रूप से सचेत सावधान रहने की आवश्यकता है। तो चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला पहली चर्चा जो है वो mesh rashi के जातकों के लिए है। mesh rashi के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर जो कि आपकी राशि से चतुर्थ स्थान में होने जा रहा है। वर्तमान समय में मंगल आपकी राशि से तृतीय में गोचर कर रहे हैं, चतुर्थ में अब इनका संचरण होगा जो कि आपके लिए विशेष रूप से परेशानी, हानि, चिंता, माता के स्वास्थ्य में परेशानी संभव है कि माता के जीवन में पूर्व से यदि कोई परेशानी हो, किसी तरह के ऑपरेशन स्थिति, स्थिति ऑपरेशन की बनी हुई हो तो ऑपरेशन की भी संभावना बनेगी। यह गोचर आपको सावधान कराने के लिए है, परेशानी में आपको डालेगा, उन्नति में आपके बाधा उत्पन्न करने वाला है। कार्यक्षेत्र में छोटी मोटी परेशानियां अनवरत आती रहेंगी। इस गोचर काल के दौरान व्यर्थ के विवाद, लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद का भी आप शिकार हो सकते हैं और दुर्घटना की भी प्रबल संभावना बन रही है। इस गोचर काल के दौरान अगर आप राजनीति से जुड़े हुए हैं तो बहुत सचेत रहने की आवश्यकता है, क्योंकि इस दौरान आप किसी षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। तो वहीं विद्यार्थी हैं, किसी परीक्षा का परीक्षा फल आने वाला था तो यहां भी आपको कहीं ना कहीं असंतुष्ट ही होना पड़ेगा। यानी कुल मिलाकर के यह गोचर कोई बहुत शुभ सूचना नहीं दे रहा। अचल संपत्ति इत्यादि खरीदने की सोच रखी थी आपने या खरीदने वाले थे तो जरा रुकिए, सावधान हो जाइए, यह गोचर ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन में भी परेशानी, पिता के साथ भी अनबन और मतभेद की स्थिति यह गोचर दिखा रहा है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो सावधानी बेहद आवश्यक है। आइए मैं बोर्ड पर इस गोचर को आपको समझाने का प्रयत्न करता हूं। प्रिय दर्शकों, जैसा मैंने कहा, मंगल आपकी राशि से चतुर्थ में गोचर करने जा रहे हैं। अब जरा समझने का प्रयत्न करिए, यहां ये तीन नक्षत्र में गोचर करेंगे जिसमें पुनर्वसु का एक चरण होगा और इसके पश्चात पुष्य और आश्लेषा होगा जो शनि और बुध का नक्षत्र है। शनिदेव इस समय गोचर कुंडली में कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। अब देखा जाए तो शनि और मंगल का जो संबंध है वो षडाष्टक योग का बन जाएगा, जिसमें मंगल की आठवीं दृष्टि शनि पर होगी और शनि की दृष्टि लग्न पर होगी, अर्थात आपकी चंद्र राशि पर।
फलतः हर कार्य में विलंब होना। अब चौथा भाव जो होता है वो माता का होता है। याद रखिएगा, यह राशिफल मैं आपके चंद्र राशि के आधार पर बता, बना रहा हूं और बता रहा हूं। तो चंद्र राशि के आधार पर भी देखेंगे तो यही चंद्र कुंडली आपकी ऐसी बनेगी। अब ये चौथा भाव जो होता है वो माता का भाव होता है, मित्र का भाव होता है, जनता का भाव होता है, समाज का भाव होता है। अब इसी भाव में नीच राशि में जब मंगल गोचर करेंगे और शनि के साथ षडाष्टक योग बना करके, तो कहीं ना कहीं परेशानी की स्थिति उत्पन्न होने वाली है, संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होने वाली है। व्यर्थ के विवाद और समस्या में आप फंसेंगे। मंगल की दृष्टि जो चौथी है वो सप्तम भाव पर पड़ेगी, जो दाम्पत्य जीवन में परेशानी, पार्टनरशिप में यदि आपका व्यापार है तो पार्टनर के साथ मतभेद या मनभेद की स्थिति, और वहीं मंगल की दृष्टि जो दसम भाव पर पड़ेगी तो वो भी कहीं ना कहीं कार्य क्षेत्र में परेशानियां दिखा रहा है, परेशानी लेकर के आ रहा है, व्यर्थ की परेशानी और समस्याओं में आपको उलझा सकता है। मंगल की दृष्टि लाभ भाव पर होने से दुर्घटना की संभावना तो है, पर हां ये जरूर रहेगा कि लाभ के रास्ते कमोबेश बनेंगे, यानी छोटी सी राहत यहां पर दिखाई पड़ रही है। पर फिर भी mesh rashi के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर को मैं एक ही सलाह दूंगा, सावधानी के साथ व्यतीत करने का प्रयत्न करिए। यह गोचर आपके लिए उत्तम नहीं होगा। इस गोचर काल के दौरान आपको हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए और हो सके तो विशेष करके शनिवार और मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ हनुमान जी को सुनाइए, तो इससे आपको जरूर राहत होगा। वृषभ राशि, 10 मई 2023, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान mithun rashi को छोड़कर अपनी नीच राशि कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। मंगल का यह गोचर आपके जीवन काल में कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है, आइए जान लेते हैं। सबसे पहले बता दूं, यह राशिफल आप अपने चंद्र राशि के आधार पर देखिए, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी चंद्र राशि है, उसी के आधार पर आप इस राशिफल को देखिए। यदि आप अपनी चंद्र राशि को नहीं जानते तो फिर अपने नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। मंगल का यह गोचर आपकी राशि से तृतीय में होने जा रहा है। मंगल नीच राशि में होंगे और मैं आपको बता दूं कि शनिदेव से मंगल का षडाष्टक योग बनेगा। एक और बात, इस समय मंगल जबकि कर्क राशि में गोचर करेंगे, यहां वो तीन नक्षत्रों में गोचर करेंगे। पुनर्वसु जो कि देवगुरु बृहस्पति का नक्षत्र है, उसका प्रथम चरण। बाकी के देखा जाए तो पुष्य और आश्लेषा, इनके चार चार चरण। तो पुष्य जो नक्षत्र है वो शनिदेव का और आश्लेषा जो नक्षत्र है बुध का नक्षत्र है। अब ये दोनों के दोनों ग्रह शनि और बुध मंगल के शत्रु हैं। वैसे तो शत्रु राशि में गोचर कर रहा मंगल अत्यंत श्रेष्ठ फल प्रदायक होता है। फलतः वृषभ राशि के जातकों के लिए तृतीय भाव में, जो कि मंगल का कारक भाव है, नीच राशि में होने के बावजूद यह गोचर आपके अंदर एक नई ऊर्जा भरेगा। मंगल का नीचत्व भंग होगा यहां पर और फलतः तृतीय में गोचर कर रहे मंगल आपके जीवन में विशेष साहस और पराक्रम की वृद्धि करेंगे।
आप अपने प्रयत्नों से चहुओर से लाभ उत्पन्न कर सकेंगे। हालांकि इस गोचर काल के दौरान कुछ परेशानियां भी होंगी, जैसे छोटे भाई बहनों के साथ संबंध में परेशानी या कलह विवाद की स्थिति उत्पन्न होगी, परंतु विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है। वो सभी विद्यार्थी जो सेना, मिलिट्री, पुलिस इत्यादि से संबंधित फील्डों के लिए प्रयत्नशील हैं, खेलने इत्यादि के फील्ड से आप जुड़े जुड़े हुए हैं, यानी खेल से आपका जुड़ाव है, यह गोचर आपके लिए बहुत बढ़िया सिद्ध होने जा रहा है। पारिवारिक जीवन में मैं कोई बहुत समरसता तो आपके लिए नहीं कहूंगा, लेकिन इसके बावजूद आपके व्यवसायिक और कार्यक्षेत्र में यह गोचर विशेष परिवर्तन और सकारात्मक दौर लेकर के आएगा। इस गोचर काल के दौरान अगर संभव हो तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंध को मधुर बनाने की कोशिश करिए, कम से कम उनका अपमान मत करिए। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, स्वास्थ्य को लेकर के कोई चिंता तो नहीं है, परंतु पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। पिता को पूर्व से चली आ रही कोई परेशानी है तो उनके स्वास्थ्य में और परेशानी बढ़ सकती है। वाणी पर आपको अपने नियंत्रण रखना होगा। बाकी यह गोचर देखा जाए तो हर तरह से आपके लिए बहुत बढ़िया है, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, कार्यक्षेत्र के दृष्टिकोण से, हर तरह से आकस्मिक धन लाभ होते मैं देख रहा हूं। इस गोचर काल के दौरान जितना हो सके आपको अधिक से अधिक पुरुषार्थ करना होगा। याद रखिएगा, यह गोचर आपके लिए लाभप्रद सिद्ध हो रहा है, लेकिन वो सिर्फ इस बेस पर कि आप बहुत ज्यादा पुरुषार्थ करेंगे, लगातार प्रयत्न करेंगे और ऊपर से प्रयत्न ये भी करेंगे कि शालीनता का प्रदर्शन करेंगे। अच्छी बात यह है कि आप अपने शत्रुओं पर भी विजय हासिल कर लेंगे। कोई भी आपका ऐसा शत्रु हो ही नहीं सकता जो आपको किसी भी तरह से नुकसान पहुंचाए, लेकिन आप तब भी सबके साथ बड़ा प्यार भरा ही बर्ताव करने का प्रयत्न करेंगे। स्वास्थ्य में यदि कोई परेशानी है तो जाकर के एक बार डॉक्टर से भी मिल लीजिएगा। बाकी योग, ध्यान इत्यादि का सहारा लेना, इससे भी आपको इस गोचर काल में लाभ मिलने वाला है। आइए मैं इस गोचर को आपके लिए जरा बोर्ड पर समझाने का प्रयत्न करता हूं। देखा जाए तो मंगल आपके लिए बारहवें का स्वामी होकर के और सप्तम पति बनकर के तृतीय भाव में नीच राशि में गोचर करेंगे। अब इस चीज को समझिए कि मंगल यहां पर नीच राशि में गोचर करेंगे, शनि के साथ इनका षडाष्टक योग होगा। तो वैसे तो शनि के साथ इनका ये षडाष्टक योग कोई बहुत विशेष नुकसान नहीं करेगा, कार्य क्षेत्र में एकाएक कोई परेशानी तो आ सकती है, लेकिन इससे आपको कोई विशेष खतरा नहीं है, कोई नुकसान नहीं होगा। ध्यान से सुनिएगा, ये मंगल पुरुषार्थ तृतीय भाव में बैठकर के इनका नीचत्व भंग होगा। शनि के नक्षत्र में इनके अंदर बल की और वृद्धि, इनके अपने शत्रुओं के नक्षत्र में गोचर करते हुए आपके लिए विशेष रूप से लाभ की स्थिति उत्पन्न करेंगे। इनकी दृष्टि षष्ठ पर होगी, चौथी दृष्टि, जिससे रोग, रिपु और ऋण। पहले तो मैंने आपको एक सलाह दी कि आप व्यर्थ की परेशानी, लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद से दूरी बना करके रखिए, लेकिन साथ ही साथ एक सलाह और देता हूं, अगर कहीं कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है जहां वाद विवाद की स्थिति है, तो फिर आपकी जीत है, उसमें आपको कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है। मंगल की दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी। पिता के स्वास्थ्य का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है। पिता को उनके कार्यक्षेत्र में थोड़ी परेशानी आ सकती है तो उनका सपोर्ट आपको करना होगा। बाकी आपको आपके कार्यक्षेत्र में कहीं कोई परेशानी नहीं होने वाली है। यह गोचर आपके लिए हर तरह से सहयोग करेगा। वृषभ के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर जो कि एक जुलाई तक के लिए है, अत्यंत श्रेष्ठ सिद्ध होने वाला है। बस हनुमान जी की शरण में बने रहिए, हनुमान जी का दर्शन, हनुमान जी की आराधना। वर्तमान समय में गोचर में दशम के शनि जो है कंटक शनि, जो कि कार्यक्षेत्र में थोड़ी बहुत बाधा परेशानी उत्पन्न कर रहे होंगे, मंगल के इस गोचर से आपके जीवन में एक गति आ जाएगी और जो कार्यक्षेत्र में थोड़ी बहुत शिथिलता की स्थिति बनी हुई थी उससे आपको राहत मिल जाएगी। तो यह गोचर वृषभ के लिए अत्यंत श्रेष्ठ है। mithun rashi, 10 मई 2023 भूमिपुत्र अपनी वर्तमान मिथुन को छोड़कर कर्क राशि में, जहां कि वो नीच के होते हैं, प्रवेश करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो बता दूं, अगर आप mithun rashi के हैं, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा 3 नंबर में है, तो आप mithun rashi के हैं और यह राशिफल मैं आपके लिए बना रहा हूं। आप इस राशिफल को देखिए और समझने का प्रयत्न करिए। 1 जुलाई तक मंगल का यह गोचर कर्क राशि में जारी रहेगा, जहां की 3 नक्षत्रों में गोचर करेंगे, पुनर्वसु का प्रथम और इसके बाद पुष्य और आश्लेषा के चार चार चरण। पुष्य और आश्लेषा ये जो दोनों नक्षत्र हैं, ये शनि और बुध के क्रमशः नक्षत्र हैं। ये दोनों मंगल के शत्रु ग्रह हैं। वैसे देखा जाए तो मंगल अपने शत्रु राशि में अच्छा प्रभाव देते हैं, परंतु कर्क राशि उनकी नीच राशि होती है। अब देखा जाए तो मंगल mithun rashi के जातकों के लिए आपके लाभेश और साथ ही साथ षष्ठेश बनकर के आपके धन भाव में गोचर करेंगे। फलतः इस गोचर को मैं आपके लिए 50-50 कहूंगा। अब निर्भर करता है कि 50-50 आपको इसका प्रभाव मिलेगा अथवा कहीं ऐसा ना हो कि 50 से ज्यादा नुकसान का प्रभाव होगा। गौर करिएगा, जो पलड़ा है वो परेशानी की ओर ज्यादा झुक रहा है, अच्छाई की ओर कम। पर अगर आपकी दिनचर्या, खान पान या आपकी जन्म कुंडली की ग्रह स्थितियां और भी खराब हैं, कुछ और परेशानी आपको पहले से चल रही है, जैसे कोई अकारक ग्रह की दशा आपको चल रही है, मारकेश आपको चल रहा है, तब ये पलड़ा परेशानी की ओर ज्यादा झुकेगा। आइए पहले मैं आपको बता दूं इस गोचर के बारे में। द्वितीय भाव में मंगल का गोचर होगा, शनि के साथ ही षडाष्टक योग का निर्माण किए हुए हैं। फलतः वाणी से ही एक्सीडेंट होने वाला है, अर्थात वाणी से ही शत्रुता पैदा होगी। तो सबसे पहले आपको वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। चूंकि मंगल लाभपति बनकर के आपकी राशि से द्वितीय में गोचर करेंगे, सो आर्थिक दृष्टिकोण से आपको मजबूत होता दिखा रहा है, पर ऐसा होगा नहीं, क्योंकि षष्ठेश होकर के भी लाभ में बैठे हैं, धन में बैठे हैं। फलतः जुआ सट्टा इत्यादि में आप पैसे कमा के और वहां गंवाएंगे भी, यानी आएगा भी और जाएगा भी। अच्छा, एक और बात आपको बता दूं कि शनि के साथ षडाष्टक योग होने के चलते आपको यह कहीं ना कहीं प्रोत्साहित करेगा। कहीं आपके मन में यह विचारधारा उत्पन्न हो कि ऐसा नहीं करना चाहिए, तो आपको ऐसे कुछ मित्र मिल जाएंगे जो आपको गलत संगति की ओर खींच कर लेकर के जाएंगे। कार्यक्षेत्र में अपने अधीनस्थों के साथ जरा शालीनता से पेश आइएगा। आपका व्यवहार उनको उग्र बना सकता है, फलतः आप किसी मुसीबत में पड़ेंगे।
जरूरत से ज्यादा न किसी से मेलजोल बढ़ाना है, न शत्रुता। जो अपने आप में रहिए, अपने काम से काम रखिए, यही आपके भविष्य को, भविष्य के लिए ठीक है। परेशानियों से आप बच सकेंगे, नहीं तो मुसीबत में पड़ेंगे। सेहत में भी परेशानी दिखाई पड़ रही है। सबसे जरूरी बात तो यह है कि झूठ बोलना, कड़वी वाणी का प्रयोग करना, मद्यपान, मांसाहार से भी आपको मुसीबत ही आने वाली है। कुल मिलाकर के मिथुन के जातकों के लिए भी यह गोचर चिंता की ओर ले जा रहा है। मैं प्रथम दृष्टया फिर से दोहरा रहा हूं कि मैं 50-50 कह रहा हूं, पर परेशानी है, चाहे वो संतान पक्ष हो इत्यादि क्षेत्रों में भी परेशानी है। आइए जरा बोर्ड पर इसको समझने का प्रयत्न करिए। mithun rashi के जातकों के लिए वर्तमान में ढैया साढ़े साती कुछ भी नहीं है, ये अच्छा है। शनिदेव आपकी राशि से नवम में गोचर कर रहे हैं, जो कि भाग्य भाव में है, बहुत अच्छा है। शनिदेव के साथ मंगल का षडाष्टक योग होने से कोई विशेष नुकसान तो नहीं है। पिता को थोड़ी परेशानी हो सकती है, उनके कार्यक्षेत्र में परेशानी, वाहन इत्यादि चलाते हैं तो उनको चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है उनके साथ, इतनी ही बात है। आपके लिए यह मंगल लाभप्रद स्थिति तो उत्पन्न करेंगे, लेकिन वो मार्ग जो लाभ का होगा वो सही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मंगल लाभेश होकर के षष्ठेश होकर के धन में गोचर करेंगे नीच राशि में। शनि से इनका हुआ षडाष्टक योग, फलतः ये आपको उकसाएंगे जुआ की ओर जाने के लिए, लॉटरी सट्टा की ओर जाने के लिए। अब यहां से संभव है कि आप अच्छा धन अर्जित कर लें, लेकिन जिस मार्ग से आएगा उसी मार्ग से वो जाता भी दिख रहा है, क्योंकि मैं पहले कह चुका हूं कि 50-50 है, बहुत श्रेष्ठ नहीं है। अब अगर कहीं मान लिया जाए आपकी कुंडली में बहुत अच्छी दशा चल रही है, मंगल की स्थिति आपकी कुंडली में बहुत अच्छी है, सपोज करिए आपकी कुंडली में मंगल देखा जाए तो नवम भाव में बैठे हुए हैं, या कुल मिलाकर के मंगल कोई मजबूत अवस्था उन्होंने ले रखी है, लाभ भाव में ही आपकी कुंडली में बैठे हुए हैं, उस अवस्था में आय के रास्ते बनेंगे। और अगर आप सन्मार्ग पर हैं तो चुपचाप जो मिल गया उसको लेकर के बैठ जाएंगे तो शायद दिक्कत ना हो, अन्यथा आप जो कमाएंगे वो गंवाएंगे भी। मंगल की पांचवी चौथी दृष्टि जो पड़ेगी वो संतान भाव पर पड़ेगी। प्रेम संबंध में परेशानी, प्रेम संबंध में धोखा और संभव है संतान पक्ष से भी परेशानी ये आएगी। मंगल की दृष्टि अष्टम पर होने से दुर्घटना, चोट चपेट की भी घटनाएं घटित होंगी और विशेष करके वाहन इत्यादि चलाते हैं मद्यपान करके तो आप किसी दुर्घटना का शिकार अवश्य होंगे। स्वास्थ्य में अगर पूर्व से किसी तरह की कोई परेशानी है तो संभव है कि ऑपरेशन इत्यादि की नौबत आ सकती है, तो यहां पर आपको सचेत रहना है। बाकी मंगल की दृष्टि नवम भाव पर पड़ेगी तो भाग्य का जो भी साथ मिलेगा आपके अपने कर्मों से मिलेगा। खान पान पर नियंत्रण रहा, सदकर्म सदाचरण अगर करते रहे तो यहां देखिए गौर करिए, शनि और बुध इन दो ग्रहों के नक्षत्र में मंगल का संचरण होगा। अब मंगल आपके लिए कारक ग्रह तो नहीं होते, मैं फिर से दोहरा दूं कि गोचर में कारक अकारक का कोई लेना देना नहीं होता, पर षष्ठेश होकर के द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। अब अगर आपका मार्ग सही हुआ, गलत मार्ग पर आप नहीं हैं, गलत खान पान आपका नहीं है, तब तो फिर आप धन कमाएंगे और शांति से इस गोचर काल का आनंद लेंगे। लेकिन अगर गलत राह है, गलत मार्ग पर हैं, मार्केस इत्यादि की कोई दशा चल रही कुंडली में, तब फिर इस गोचर काल के दौरान आप फंस सकते हैं। संभव है संचित धन का यह गोचर नाश भी कराए। संतान पक्ष से भी परेशानी लाएगा और संतान से भी मतभेद की स्थिति उत्पन्न कराने वाला है। क्या करना चाहिए? हनुमान जी की शरण में रहिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, दर्शन करिए। शनिवार मंगलवार को विशेष रूप से हनुमान चालीसा का सुंदरकांड का पाठ करिए और नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करिए ताकि यह गोचर शांति से निकल जाए। हनुमान जी के मंदिर में जाकर के घी का दिया उन्हें दिखाइए, इससे भी आपको राहत मिलेगा। तो ये सभी उपायों को करके आप अवश्य ही राहत पाएंगे मंगल के इस गोचर में। कर्क राशि 10 मई 2023, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान mithun rashi को छोड़कर आपकी राशि अर्थात कर्क राशि, जहां की वो नीच के होते हैं, प्रवेश करने जा रहे हैं। व्यक्तित्व, आपका स्वास्थ्य, आपके बारे में सब कुछ, हर फील्ड की जानकारी देता है आपका लग्न अर्थात चंद्र कुंडली की मैं चर्चा कर रहा हूं। अब मंगल का आपकी राशि में गोचर करना परेशानियां दिखा रहा है। वैसे तो मंगल सर्वाधिक कारक हैं आपके लिए, पर फिर भी यह गोचर आपको आपके कार्यक्षेत्र में परेशानियां लेकर के देगा। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, दुर्घटना, ऑपरेशन इत्यादि की कोई कहीं कोई नौबत थी तो फिर वो घटना घटित होगी, यानी ऑपरेशन होगा। नौकरी छूट जाना, नौकरी चला जाना, व्यापारी है तो व्यापार में परेशानियों का आ जाना, धन हानि, ऋण से परेशानी, या कहीं ऋण ले रखे हैं तो सीधी सी बात है कि जिनसे ले रखा है वो आपको परेशान करेंगे। यानी कुल मिलाकर के देखा जाए तो यह गोचर आपके जीवन काल में परेशानियां लेकर के आ रहा है। घर परिवार के मध्य भी कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही है। चूंकि मंगल आपके व्यक्तित्व में गोचर करेगा, सो एक बात और भी ध्यान रखिए कि अहंकार, क्रोध, गुस्सा, चरित्र में घमंड की स्थिति का उत्पन्न कर होना भी बड़ा स्वाभाविक दिखाई पड़ता है। फलतः आप अपने नीचे के लोगों का अपमान कर सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के देखा जाए तो यह गोचर आपके जीवन काल में परेशानियों को लेकर के आ रहा है। अगर खेल कूद से संबंधित क्षेत्र से जुड़े हैं तो भी जरा सचेत रहिएगा, स्वास्थ्य में परेशानी, चोट चपेट की घटना घटित होगी। आइए मैं मंगल के इस गोचर को बृहत रूप से आपको बोर्ड पर समझाने का प्रयत्न करता हूं। मंगल देखा जाए तो कर्क राशि के जातकों के लिए सर्वाधिक योग कारक ग्रह होते हैं, लेकिन मैं सदैव कहा करता हूं कि चर्चा जब गोचर की चल रही हो तो कारक और अकारक का ज्यादा मतलब नहीं रह जाता है। पर फिर भी मंगल दशमेश और पंचमेश बनकर के आपके व्यक्तित्व पर गोचर करेंगे और यहां ये दो तीन नक्षत्रों में गोचर करेंगे, जिसमें एक तो गुरु का है, लेकिन बाकी के जो दो नक्षत्र हैं, गुरु के नक्षत्र में तो उसका जो एक चरण है मात्र, बाकी के जो मूल रूप से दो नक्षत्र हैं वो शनि और बुध के नक्षत्र हैं। अब मंगल का आपकी राशि पर गोचर करना और वो भी शनि के नक्षत्र में, बुध के नक्षत्र में, जो कि तृतीयेश आपके लिए तृतीयेश और साथ ही साथ द्वादशेश होते हैं, ये परेशानियां उत्पन्न कराएगा। ऊपर से शनि के साथ मंगल का षडाष्टक योग, ये स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, ऑपरेशन इत्यादि की नौबत लेकर के आएगा। अगर पूर्व से ही स्वास्थ्य में कोई परेशानी है तो ये परेशानी और बढ़ सकती है, इसकी संभावना है। सबसे पहले तो आप अपनी जन्म कुंडली को देखिए और देखिए कि आपकी कुंडली में मंगल की स्थिति कैसी है।
क्या मंगल आपकी कुंडली में मजबूत स्थिति में है? प्रिय दर्शकों, एक बात सदैव ध्यान रखिए, मंगल अपनी नीच राशि में गोचर कर रहे हैं और ऊपर से शनि के साथ षडाष्टक योग में षडाष्टक योग बना करके अब मंगल और शनि के षडाष्टक योग से विस्फोट और दुर्घटना की स्थिति उत्पन्न होगी। विशेष रूप से कर्क राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आपके व्यक्तित्व से ही यह संबंध जुड़ने वाला है। शनि की ढैया वर्तमान समय में पहले से आपको चल रही, जो कि मानसिक अशांति और परेशानी का कारण बना करके रखे हुए है। आपको सबसे पहले यह देखना चाहिए कि मंगल कितना बली है आपकी कुंडली में, मंगल किस तरह से प्रभावित कर रहा है आपको। अब जरा गौर करिए, मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी चतुर्थ भाव पर, जो कि आपके घर का भाव है, आपके मित्रों का भाव है, वो समाज का भाव है, जनता का भाव है, नौकर चाकर का भाव है। फलतः इन भावों से परेशानी आना बिल्कुल स्वाभाविक है। गृह कलह संभव है, जनता से धोखा, अगर आप राजनीति में हैं तो जनता से धोखा, कार्यक्षेत्र में आपके जो नीचे काम करने वाले लोग हैं या आपके नौकर चाकर, उनसे धोखा, उनका चले जाना, आपको छोड़ देना, इस तरह की परेशानी, गृह कलह की संभावना, मित्र से धोखा। चौथा भाव धोखे को भी प्रदर्शित करता है, तो धोखे की प्रबल संभावना इस गोचर काल के दौरान बनेगी। कहीं किसी पर भरोसा किया, पैसा इत्यादि दे दिया, लगा दिया, क्योंकि गौर करिएगा यहां दो नक्षत्र जो मूलतः हैं उसमें शनि और बुध, विशेष करके बुध के नक्षत्र में मंगल का गोचर, कोई ऐसा मित्र आपको मिल जाएगा जो आपको सलाह देगा कि फलाने फलाने चीजों में चलो पैसा निवेश कर दो, लॉटरी सट्टा इत्यादि में निवेश कर दो, और वो किया नहीं कि आप व्यर्थ की मुसीबत में पड़ेंगे, आपकी अचल संपत्ति जो आपने मेहनत से जोड़ी होगी वो आपका नुकसान होगा, बर्बाद होगा। मंगल की जो दृष्टि पड़ेगी सप्तम पर, तो वो दाम्पत्य जीवन में परेशानी उत्पन्न करेंगे। कई लोग ये पूछते हैं कि मंगल की उच्च दृष्टि होगी तब भी ये परेशानी होगी। जरा समझने का प्रयत्न करिए, जो स्वयं नीच राशि में बैठा हुआ है वो उच्च दृष्टि क्या डालेगा, उसके पास वो बल ही नहीं है। जबकि वही ग्रह उच्च का हो तो उसकी नीच दृष्टि में इतना प्रभाव आता है कि उस भाव को भी बचा लेता है, ठीक कर लेता है। तो यहां पर भी परेशानी, जीवन साथी से मतभेद इत्यादि की स्थिति उत्पन्न होगी। अष्टम पर दृष्टि पड़ने से यह दुर्घटना, ऑपरेशन, कोई पुरानी बीमारी का फिर से लौट आना इत्यादि संभावनाओं को यह प्रदर्शित कराएगा। यानी कर्क राशि के जातकों को मैं पूर्णतः सावधान रहने की सलाह देता हूं। यह गोचर आपके लिए उत्तम नहीं है। इस गोचर काल के दौरान आपको परेशानी होने वाली है। हनुमान जी की शरण में पहले से ही हैं, और ज्यादा हो जाइए। हनुमान जी की शरणागति ही आपकी सुरक्षा की गारंटी बनेगी। हनुमान जी के मंदिर में जाइए, हनुमान जी का दर्शन करिए, सुंदरकांड का पाठ करिए, इससे आपको राहत मिलने वाला है। और संभव हो तो पीपल वृक्ष की जड़ को भी सींचते रहिए शनिवार के दिन, इससे भी आपको राहत मिलेगा। और मैं फिर दोहरा देता हूं, यह गोचर आपके जीवन काल में मानसिक परेशानियां ले आ रहा है। बचाव सिर्फ हनुमान जी की शरणागति है। अगर हनुमान जी की शरण में बने रहेंगे तो परेशानियों से शत प्रतिशत बच जाएंगे। सिंह राशि, 10 may 2023 भूमिपुत्र अपनी वर्तमान mithun rashi को छोड़कर अपनी नीच राशि कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो 1 जुलाई तक रहेंगे। गौर करिए, यह गोचर आपके जीवन काल में कैसी स्थिति उत्पन्न करने जा रहा है। मैं बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। अब मंगल जो कि आपके लिए देखा जाए तो नवमेश और चतुर्थेश होकर के जाकर के बारहवें में गोचर करेंगे और वो भी नीच राशि में। शनि के साथ षडाष्टक योग का निर्माण करेंगे और जिन तीन नक्षत्रों में वो संचरण करेंगे उसमें से दो नक्षत्र शनि और बुध के हैं। अब इस गोचर को जरा समझने का प्रयत्न करिए। सामान्य परिस्थितियों में देखा जाए तो यह गोचर अशुभ फल देने वाला है। मैं सामान्य शब्द का इस्तेमाल किया हूं, अशुभ फल देने वाला है, क्योंकि बारहवें में गोचर कर रहे मंगल परेशानियों के अलावा कुछ नहीं दे सकते। परंतु मंगल नीच राशि में बारहवें में नीच भंग होगा और फलतः यहां कम से कम 60% आपके लिए अच्छा रिजल्ट लेकर के आएगा। कैसे, इसे समझिए। बारहवें में गोचर करेंगे मंगल, फलतः थोड़ी बहुत परेशानियां तो आएंगी ही, जीवन काल में चुनौतियां तो आएंगी ही आएंगी। संभव है कि जीवन साथी के साथ मतभेद भी हो, दाम्पत्य जीवन में थोड़ी परेशानी भी हो, क्रोध के कारण दाम्पत्य जीवन में मुसीबत भी आ सकती है। बल्कि मैं तो ये तक कहूंगा कि अगर दाम्पत्य जीवन पहले से ही मुसीबत में है, मतभेद होता रहता है, तब तो बात समापन की भी आ सकती है। आपके व्यवहार, आपके चरित्र, खान पान, आदत, रहन सहन के कारण हो सकता है चारित्रिक लांछन इत्यादि भी आप पर लग जाए या समाज में मानहानि भी हो, इसकी भी संभावना, ये सब 40% में है, याद रखिएगा। बाकी कारोबारियों के लिए ठीक है, कारोबार में विकास की स्थिति मुझे दिखाई पड़ रही है। विदेश से जुड़कर के अगर लाभ कमाने के लिए सोचते हैं तो कोई अच्छी डील विदेश से जुड़ करके हो सकती है। विद्यार्थियों की यदि बात करें तो इस गोचर काल में ठीक ठीक, बहुत अच्छा नहीं तो खराब भी नहीं, ठीक ठीक है। मेहनत अगर आप करते हैं तो रिजल्ट मिलेगा। बाकी कुल मिलाकर के बारहवें का गोचर अच्छा तो नहीं ही है। जो ये 40% परेशानी है, इस 40% में भी आपको बहुत सचेत रहना है। व्यर्थ के बाद विवाद की स्थिति उत्पन्न होगी। संभव है कि जीतेंगे आप ही, पर फिर भी आपको बचकर के रहने की मैं सलाह देता हूं। जरा समझिए, सिंह राशि के जातकों को वर्तमान समय में कोई ढैया, कोई साढ़े साती कुछ भी नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। शनि जो कि आपके सप्तमेश होकर के सप्तम में गोचर करेंगे और शनि के साथ मंगल का षडाष्टक योग होगा। अब सप्तमस्थ शनि पर मंगल की दृष्टि पड़ेगी, जो कि दाम्पत्य जीवन में व्यर्थ की परेशानियां, विवाद, मतभेद की स्थिति उत्पन्न कराने वाला होगा। बुध जो कि आपके लिए धनेश और लाभेश होते हैं, इनके भी नक्षत्र में और साथ ही साथ शनि के नक्षत्र में मंगल का संचरण बारहवें भाव में नीच राशि में अच्छा इसलिए है क्योंकि नीच भंग होकर के आपको प्रभाव मिलेगा। अब मंगल की जो चौथी दृष्टि है वो आपके तृतीय पुरुषार्थ भाव पर पड़ेगी, फलतः कहीं ना कहीं आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। संभव है कि छोटे भाई बहन के साथ संबंध में परेशानी आए, अड़चन आए, पड़ोसियों के साथ मतभेद हो, विवाद की स्थिति हो, लेकिन फिर भी आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, ये आपके पक्ष में है। मंगल की जो सातवीं दृष्टि है वो षष्ठ भाव पर पड़ने से रोग, रिपु, ऋण इसकी परेशानी खड़ी करेंगे और अंततोगत्वा इससे बचाव का मार्ग भी आपको देंगे। ये प्लस पॉइंट है आपके लिए। यानी संभव है कि आपके कोई ऐसे कार्य हुए जिसके लिए मैंने पहले ही जिक्र किया कि समाज में आपकी मानहानि हो सकती है, आपके चरित्र पर कलंक लग सकता है, उंगली उठ सकती है, तो ये परेशानी आएगी। लेकिन यहाँ पर एक संभावना ये भी है कि आपको रोग रिपुरण से ही आपकी रक्षा भी कराएंगे। व्यापार में वृद्धि है। व्यापार को लेकर के अगर बाहर जाना चाहते हैं, विदेश से जुड़ना चाहते हैं, विदेश से जुड़कर के कोई काम करना चाहते हैं, तो ये सब कुछ आपके पक्ष में मुझे दिखाई पड़ रहा है। बाकी अगर देखें आप तो व्यापार में थोड़ी दाम्पत्य जीवन में परेशानी है, पार्टनरशिप में भी कुछ ना कुछ मतभेद की स्थिति उत्पन्न होगी। स्वतंत्र व्यापार करते हैं तो यह गोचर ठीक रहने वाला है। अब जरा गौर करिए कि और अच्छा कहाँ है। चालीस प्रतिशत परेशानियां आपको मैं गिना दिया हूं कि चुनौती लेकर के आएगा, व्यय कराएगा, स्वास्थ्य में भी परेशानी ला सकता है, एक्सीडेंट की स्थिति उत्पन्न करा सकता है, आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य को कमजोर करा सकता है, जीवन साथी का कोई ऑपरेशन इत्यादि करा सकता है, सब चालीस प्रतिशत में। अच्छा यहाँ एक और है कि आप अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं, विदेश से जुड़ना चाहते हैं, कोई मार्ग आपको नहीं मिल रहा था तो मार्ग मिलेगा, ये सब आपके पक्ष में जा रहा है, तो इसका आपको फायदा उठा लेना है। बाकी कुल मिलाकर के सावधानी बेहद आवश्यक है। समय खराब नहीं है, पर अगर पूर्व से ही खराब हो या जन्म कुंडली में कोई ऐसी ग्रह स्थिति चल रही हो जिसको हम मार्केस कह सकते हैं, या कोई बुरा दौर और चल रहा हो, जैसे आपको शनि की ही दशा चल रही हो, तब तो फिर सिंह के लिए अकारक दशा हो जाएगी। तब उस अवस्था में कहीं ना कहीं आप पीड़ित हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। स्वास्थ्य को लेकर के भी सचेत रहिएगा। फिर जहां कोर्ट कचहरी में जीत की अभी बात कह रहा था, फिर मैं कहूंगा कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ जाएंगे, व्यापार से संबंधित कोई कोर्ट कचहरी का चक्कर लग सकता है, तब वहां परेशानी दूसरी होगी। तो अब आपको यह देखना है कि वर्तमान ग्रह स्थिति आपकी जन्म कुंडली में कैसी है और इससे बचने का प्रयत्न करना। उपाय, हनुमान जी की आराधना सर्वश्रेष्ठ उपाय है। हनुमान जी की शरण में रहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए। शनिवार मंगलवार को विशेष रूप से सुंदरकांड का पाठ करिए ताकि यह गोचर शांति से निकल जाए और आपको कोई भी विशेष कष्ट ना हो। कन्या राशि, 10 मई 2023 भूमिपुत्र अपनी वर्तमान mithun rashi को छोड़कर अपनी नीच राशि कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वे 1 जुलाई तक रहेंगे। आइए जान लेते हैं मंगल का यह गोचर कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। वर्तमान समय में न तो कोई शनि की ढैया, न साढ़े साती, बल्कि पंचम शनि से भी आप जूझ रहे थे, उससे भी आप बाहर हो चुके हैं। कुल मिलाकर के देखा जाए तो मंगल आपके लिए कोई कारक ग्रह नहीं है, पर फिर भी मंगल के इस गोचर को लगभग 90% मैं आपको शुभ कहूंगा, शुभ समाचार लेकर के आने वाला कहूंगा। भविष्य को लेकर के कोई चिंता थी तो उस चिंता से मुक्ति कराने वाला होगा। योजना आपकी सफल होने वाली है। कुल मिलाकर के देखें तो लाभ के नए मार्ग आपके जीवन काल में बनने वाले हैं। समय ज्यादा से ज्यादा धन कमाने के लिए आपको प्रेरित करेगा और फलतः आप खूब मेहनत भी करेंगे, प्रयत्न भी करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप जबरदस्त धनागमन होने वाला है। लाभ के भाव में गोचर कर रहे ये मंगल आपकी जबरदस्त सहायता करेंगे। निसंदेह ये न के न प्रकारेण आप धनागमन के लिए प्रयत्न करेंगे और धन आएगा भी। बस मेहनत से जी मत चुराइएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए यह गोचर बढ़िया है, आमदनी का नया मार्ग खोलेगा।
एक्स्ट्रा धनागमन के रास्ते बनेंगे, ये संभावना है। तो वहीं कारोबारियों के लिए भी बहुत बढ़िया है, कारोबार में धनागमन के नए रास्ते बनेंगे। कमीशन से जुड़ा आप काम करते हैं तो बहुत बढ़िया है यह गोचर, कारोबारियों को कारोबार में नई गति देने वाला है। वाणी पर जरा नियंत्रण रखना है कि जो 10% परेशानी है, 90% तो मैंने आपके पक्ष में कहा है, जो 10% परेशानी है उसमें कुछ चीजें हैं जिस पर आपको ध्यान रखना है। एक तो वाणी पर नियंत्रण जरा रखना है, अपने व्यक्तित्व को जरा संतुलित बना करके चलना है। बहुत अधिक दिखावा, झूठ बोलना, खान पान, मद्यपान, मांसाहार, मसालेदार भोजन, इससे आपको बचना है, नहीं तो फिर जीवन परेशानी में पड़ सकता है। बाकी यह गोचर मैं कह सकता हूं कि कन्या के जातकों के लिए बेहद शुभ फलदायक है, है नीच राशि में, पर फिर भी समझिए मंगल और शनि का षडाष्टक योग इस गोचर काल में बनने वाला है, जिसके चलते जो 10% परेशानी है उसमें आप भी दो तरह की परेशानियों में आ रहे हैं। पहला दुर्घटना, एक्सीडेंट, दूसरा कोई ऑपरेशन इत्यादि की नौबत थी, लटका हुआ था, डॉक्टर ने कह रखा था कराना पड़ेगा तो कराना पड़ेगा। ये दो परेशानियां हैं। अब आगे सुनिए, मंगल आपके लिए देखा जाए तो अष्टमेश और साथ ही साथ तृतीयेश बनकर के लाभ में नीच राशि में गोचर करेंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति थोड़ी भी अच्छी है, थोड़ी भी, तो यह गोचर आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, लाभ देगा। मंगल की जो नीच, मंगल की जो चौथी दृष्टि पड़ेगी द्वितीय भाव पर, यह जरूर एक विचारणीय तथ्य है कि वाणी में कड़वाहट उत्पन्न करा सकते हैं, जिसके चलते मतभेद हो, पैतृक संपत्ति को लेकर के विवाद हो सकता है, कुटुंब के मध्य मतभेद या मनभेद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, ये तय है। तो इन रिश्ते में थोड़ी परेशानी दिखती है, संतान पक्ष से परेशानी हो सकती है, प्रेम संबंध में मतभेद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो ये दिक्कत दिखता है। विद्यार्थी हैं तो मन ऐसा नहीं कि पढ़ाई में नहीं लगेगा, मंगल ऊर्जा है तो ऐसा नहीं होगा कि आप पढ़ाई छोड़ देंगे, एक्स्ट्रा एक्टिविटी जारी हो जाती है। फिर उस अवस्था में जातक पढ़ाई छोड़ करके बाकी सब कुछ करने लगता है, उसका मन एकाग्र नहीं हो पाता, तो ये परेशानी आती है। तो ये आप जरा देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। बाकी मंगल के इस गोचर से आपको फायदा मिलने वाला है। मंगल की जो दृष्टि पड़ेगी षष्ठ पर, यहां शनि बैठे हैं, शनि मंगल के संबंध के कारण जैसा मैंने कहा दुर्घटना की स्थिति तो है, परंतु रोग, रिपु और ऋण, तो रोग कोई बहुत लंबे समय से, अब जैसे मान लिया जाए ऑपरेशन की बात आ रही है, तो समझ लीजिए कि लंबे समय से कोई रोग रुका हुआ है आपके शरीर में, डॉक्टर ने कह रखा है कि आप ऑपरेशन करा लीजिए, आप टालते आ रहे थे, तो प्रथम दृष्टया क्या दिखाई पड़ रहा है? प्रथम दृष्टया तो यही दिखाई पड़ रहा है ना कि यह गोचर आपके लिए ऑपरेशन लेकर के आ रहा है जो खराब है। लेकिन जरा सोच के देखिए कि अगर ऑपरेशन से आप ठीक हो जा रहे हैं तो ये खराब तो क्या नहीं हो सकता है ना। अब जाहिर सी बात है कि दुर्घटना की मैं पुष्टि अच्छे के रूप में तो नहीं कर सकता, लेकिन दुर्घटना किसकी होगी? जाहिर सी बात है जो गलत तरीके से ड्राइव कर रहा हो, दुर्घटना तो उसी की होगी। अगर आप पहले से सचेत हो जाएं, सावधान हो जाएं, तो ऐसा होने की संभावना ही नहीं है। ऋण इत्यादि से मुक्ति कराने वाले होंगे, ऋण से जूझ रहे हैं तो आपको जरूर राहत मिलेगा, मार्ग आपको सूझ जाएगा। तो इतनी सावधानी बस बरत लेनी है, बाकी यह गोचर बढ़िया है। तो मंगल की के इस गोचर से कन्या के जातकों के लिए मैं स्थिति बहुत अच्छी देख रहा हूं, आपके लिए अच्छा है सब कुछ, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही है।
वाद विवाद, व्यर्थ के लड़ाई झगड़ा और गलत तरीके से वाहन ड्राइव करना, इससे बच जाइए और फिर इस गोचर का आप आनंद उठाइए। करना क्या चाहिए आपको? बस वही उपाय जो हमेशा मैं कहा करता हूं, हनुमान जी की शरण में रहिए और समस्या से बचे रहिए। हनुमान चालीसा का पाठ करिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, सुंदरकांड का पाठ शनिवार और मंगलवार को विशेष रूप से उनको सुनाइए। ये छोटे छोटे उपाय हैं जो आपके जीवन को पूरी तरह से सुरक्षित कर देंगे और बाकी मंगल का यह गोचर आपके लिए अति उत्तम सिद्ध होगा। तो प्रिय दर्शकों, आज चर्चा इन छह राशियों की हुई। बाकी की छह राशियां tula, वृश्चिक, धनु, मकर और मकर, कुंभ और मीन, इनकी चर्चा हम कल करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।